लास्ट लेक्चर में मैंने आपको चैप्टर नमबर वन सेट्स यानि की समुच्छे की सभी एक्सेशाही का संपूर्ण हल दे दिया था आप उन सभी वीडियोज को प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं आज हम लोग निव चैप्टर नमबर टू रिलेशन एंड फंक्षन यानि की संबंद एवं फनन की सुरुबात करने जा रहे हैं चलिए इसके आगे हम देखते हैं कि रिलेशन और फंक्षन में इसका बेसिक इंट्रोडक्षन क्या है पहले हमें यह जानना ज़रूरी है चलिए देखते हैं बेसिक इंट्रोडक्षन इसका क्या है यह आपके सामने हो गया बेसिक इंट्रोडक्षन बेसिक इंट्रोडक्षन यह में हमने सबसे पहले हेडिंग लिख दिया है समुचयों का कार्तिय गुणन मींस कार्टिजन प्रोड़क्ट आप सेट्स सबसे पहल जिनको प्रथम घटक P से तथा दुतिय घटक Q से लेकर बनाया जा सकता है इसमें इसको अंगरजी वर्षन के रूप में हमने दे दिया है बचों को कोई प्रवलाम ना हो यह वही चीज यह कनवर्शेजन के रूप में दिखाई दे रहा है तो बाई डेपनिशन इसको हम यह कैसे लिखेंगे जब्राब भी देख लिए P X Q talks Q Igual to small P, small Q bracket close such that small P belongs to capital P and small Q belongs to क्या हो गया capital Q यहाँ पर capital P और capital Q set होता है sets के रूप में represent करते हैं और यहाँ पर small P और small Q क्या है उनके element है तो यह element का तो हो चिन होता ही है जैसा कि आप पहले से जानते हैं यह element का sign है ठीक है ना इसको विस्तार से हम पढ़ने वाले हैं अब जरा इसके आगे जरा सलुसन देखिए यह क्या कहना चाह रहा है इसमें अगर हम यह small bracket में एक कमाब भी लिखें तो दो है ना दो को pair भी कहते हैं लेकिन order के रूप में लिखे होने के करण इसको हम कहते है ordered pair इसकी विस्ता क्या होती है इसमें फर्स्ट और सेकेंड पोजिशन फिक्स होता है तो इसलिए हम इसको कह देंगे फिक्स्ट पोजिशन A और B यह change आपस में नहीं होंगे ठीक है ना इसका एक एग्याम पिल लेके हम देखते हैं लेट capital A set equal to one two का element और capital B set का element है small a, b और small c देखिए यहाँ पर हमने क्या ले लिया capital A में element one two ले लिया और capital B set में ले लिया a, b और c यहाँ पर जैसा की दिखाई दे रहा है वही element हमने ले लिया यह सवाल को simple रूप में हल करने का एक धंग है और कुछ नहीं है तो एक और बात यहाँ पर जानना जरूरी है कि A और B में element given है यानि कि A और B दोनों क्या हो गया non empty set है तो इसका cartesian product हम कैसे find out करेंगे means क्रमित यूग्म कैसे हम प्राप्त करेंगे पहली बार चुकी आप देख रहे है तो धड़ा धेरे रखते हैं वे काम कीजेगा तो आपको एक बार में ही समझ में आ जाएगा तो इसको हम कैसे find out करते हैं तो A क्रॉस B इकल टू देखिए ये A क्रॉस B इकल टू सभी 1 A 1 B 1 C 2 A 2 B 2 C बस यही आपका अंसर होता है 1 A 1 B 1 C 2 A 2 B 2 C इसकी विशेष्टा क्या होती है इसकी विशेष्टा यह होती है कि ये क्रेटर A जो होता है वो फर्ष्ट एलिमेंट से लिखा गया होता है 1, 1, 1, 2, 2, 2, 2, 2 ये फर्ष्ट एलिमेंट होता है पहले A आया है तो क्यावल एक एलिमेंट लिखा है क्राउस करके बाद में क्रेटर B लिखा है तो सभी में ये A, B, C के ही एलिमेंट दिखाई दे या तो small A दिखाई देगा या तो small B या तो small C वही ची फिर से दुबारा रिपिट होगा तो first जो होगा element वह capital A का होगा और इसमें जितने भी bracket में लिखे गए हैं उसका दूसरा element capital B का होगा बाद वाले को बाद के element से लिखते हैं और पहले वाले को पहले वाले element से हम represent करते हैं इतनी तो बात आपको समय में आ गई होगी रिमार्क नमबर 1 में कुछ बताना चाहते हैं जरा उसको भी जरा चेक कर लिए कह रहा है यदि capital A में P element हो तो number of A equal to कितना होगा small P ठीक यदि capital B set में small Q element हो तो number of B equal to कितना होगा क्यों तब A cross B में कुल element कितने होगे number of A cross B equal to number of A तो number of A into number of B क्या कहा number of A into number of B वोई ची लिए लिए number of A into number of B number of A को हमने P लिए था तो P लिए रहे हैं और number of B को Q लिखा था हमने तो यहाँ पर भी हम Q लिए रहे हैं इसका example हम उपर के ही उधारण से देख लेते हैं कि यह क्या कहना चारा है देखिए ए में दो element है तो number of a equal to कितना हो गया 2 P equal to 2 मिला यहाँ पर जारा चेक कर लिए क्योंकि above example की बात हम कर रहे हैं उपर के example number 1 लिखा है वही example 1 यहाँ पर भी है उसी उपर के example में ही देख लिए यहाँ पर number of B कितना element के है 1 2 और 3 तो number of B यानि कि Q equal to यह हो गया 3 तो तब number of a cross B यानि कि a cross B कार्टिजन में total element कितने होंगे इसका जवाब होगा P into Q equal to 2 into 3 equal to 6 यह आपका जवाब हो जाएगा अब remark number 2 में हम क्या बताना चाह रहे हैं वह भी समय लिए remark number 2 में क्या हम बताना चाह रहे हैं यदि P या Q में से कोई भी रिक्ट समुझा है मतलब empty set है empty set के case में उनका cardian product भी होगा empty set ठीक न empty set means null set उसमें कोई element तयार नहीं होगा जड़ा इसको example के तोर पर हम देख लेते हैं कि यदि A में रिक्ट समुझा है empty set है इस circle में कोई element हमने नहीं लिखा इसी को तो हम empty set कहते हैं इसको या इसको हम 5 से प्रतरित करते हैं तो यह कोई element यहां पर मौझूद नहीं है और लेकिन B में हम माल लेते हैं कि A B और C यहां पर तीन element है तो जड़ा चेक किए कि A क्रॉस B में कितने element हो जाएंगे तो जड़ा चेक करके देखना है कोई भी element नहीं है वहां से A कोई भी element नहीं है वहां से B कोई भी element नहीं है वहां से C यह तो हो ही नहीं सकता इस परकार से यहाँ पर यहाँ बात सत्य हो गया कि A क्रोस B में कोई भी element नहीं होगा means रिप्त समुचे के रुप में हमें यह A क्रोस B होगा चाहें P क्रोस Q होगा उस तरह से हमें प्राप्त हो जाएगा ठीक है ना जरा इसमें number of P क्रोस Q की value कितनी होगी number of P into number of Q equal to number of P की value कितनी हो जाएगी 0 क्योंकि P में element होगा नहीं और Q में कितना हो जाएगा 3 तो 0 into 3 equal to 3 तो A के जनाब पर हम A ना लिकरके हम इसको P माल लेते हैं थोड़ेर के लिए और B ना लिकरके इसको Q माल लेते हैं तब आपको इस परष्टा दिखाई दे रहा होगा कि P में कोई element नहीं है 0 लिदिया Q में हमने element 3 लिदिया 3 तो 0 into 3 equal to 3 अब ज़रा चेक कर लिए remark number 3 क्या कह रहा है यदि A या B में कोई infinite set हो ठीक है ना तो A cross B में भी infinite set होता है कहने का मतलब क्या हुआ ए में माल यह कि 1 2 3 dotted infinite set होगा तो 1 का यह A से बिलोंग करेगा 2 का भी A से 3 का भी A से 4 का भी A से 5 का भी A तो infinite का भी A से होगा इस तरह से यहाँ पर P cross Q में infinite set मिल आएगा कब होगा यहाँ जबकि A cross B जहाँ P cross Q में यह यह दोनों अलग-अलग या कोई भी एक इर्ष में से infinite set हो तो उनका Cartesian product भी infinite set के रुप में होगा चोथा रिमार्क में क्या हम बताना चाहरे है कि यदि A cross B cross C को देखें तो इसको हम कहेंगे क्या ordered triplate ordered triplate कहेंगे क्रमित त्रिक के नाम से हम जानते हैं अगर इसमें A cross B हो तो इसमें दो यह element होने के कारण पेर होने के कारण इसको हम नाम देते हैं अडर्ड पेर दो हो तो उसको अडर्ड पेर कहते हैं क्रमित यूग्म कहते हैं और तीन हो A cross B cross C तो उसको हम कहते हैं ordered triplate कहते हैं क्रमित त्रिक तो इस प्रकार से क्रमित त्रिक और क्रमित यूग्म होता है हें वह लांऱ च्रहरा कि यह और अडरड ट्रिप्लेट होता है और अडरड प्र होता है तीन के लिए ट्रिप्लेट अधों के लिए प्र होता है this struggling exercise के लिए हमने जो इतना ही है अब हम क्या करना चाहते हैं 2.1 यह जो आपको दिखाई दे रहा है इसके कुछ एक्जाम्पिल से उसको भी हम बता दें और नेक्ट वीडियो में हम क्या करेंगे कि उसको यह पूरी तरह से एक्जाई के अगले एक्जाई के कोशन को हम बताना चाहेंगे तो पहले हम एक्जाम्पिल को सिंप्ल वे में पॉइंट वन हो गया इसका एक्जाम्पिल नंबर वन कह रहा है कि यदि एक्जाई प्लस वन कमा वाई मानद टू इकल टू इकल टू टू थी कमा वन तो एक्जाई की वैलू हमें फाइंड आउट करनी है इसके लिए हम क्या देखते हैं एक्जाई प्लस वन यह फट एलि इसकेंड को सेकेंड से कंपेर करके वन से कंपेर करके देखें तो वाई मानद टू इकल टू वन इसको मानद टू को इधर लाइए तो वाई कल टू हमें त्री इस प्रकार से एक्जाई का वैलू मिल गया अब देख लिए एग्जाम्पिल नंबर टू क्या कह रहा है यदि P equal to A, B, C और Q equal to R तो P cross Q Q cross P हमें find out करना है और दूसरे पार्ट में कह रहा है कि क्या दोनों कार्टियन प्रोड़क्ट मिंस कार्थिये गुणन समान हैं इसको हमें find out करना है इसके लिए हम क्या करेंगे ये देखिए सब P cross Q के लिए पहले हमने P लिए और बाद में Q है तो Q लिए ये बहुत आसान तरीका होता है P cross Q गयाद करने के लिए ठीक है ना तो जड़ा compare करके इसको इससे देखना है दूसरे पार्ट को दूसरे पार्ट से देखना है यहां से इसको देखना है और इसको देखना है इससे ठीक ना तो अब सबसे पहले P cross Q को हमने देखना है यह P और Q को दिखाई दे रहा हो तो जैसे अब हम इसके elements देखने आ रहे हैं यह इसका element क्या होगा AR BRCR ठीक वही चीज़ लिखा हुआ है देखिए AR BRCR यह P cross Q मिल गा अब यह देखिए Q cross R के लिए पहले हमने Q के element लिए और फिर P का element लिए अब हम Q cross P कैसे find out करेंगे ज़रा उसको भी चेक कर लिए यह R A R B R C ठीक ना वही चीज़ लिखा हुआ है R A R B R C कितना अस्तान है तो इससे हमें क्या चीज़ दिखाई दे रहा है P cross Q Q cross B आपस में equal क्यों नहीं है क्योंकि A R जिसमें A first हो और R second हो यह Q cross P में कोई element के रूप में दिखाई नहीं दे रहा है इस प्रकार से कोई भी आपस में एक दूसरे से compare करके देखें तो equal नहीं होने के कारण हमें दिखाई दे रहा है कि P cross Q not equal to Q cross P यहीं हमें second part के रूप में solve करना था अब देखिए example number 6 क्या कह रहा है यह चीज़ ध्यान कहेगा 1,2 के बाद में example number 6 को अटेन करने जा रहा है यहाँ पर कह रहा है question कि यदि A cross B equal to PQ, PR, MQ, MR तो A और B set को हमें find out करना है तो A यहाँ पर क्या है first element ठिक और B क्या है इसी का second element जो चीज़ दो बार हो set में हम एक ही बार लिखते हैं तो देखिए हम set को किस तरह से लिखते हैं यह first element A का set कैसे प्रात करेंगे देखिए यह P दिखाई दे रहा है P दिखाई दे रहा है दो बार है तो एक बार लिख दिया फिर से ज़रा आगे बढ़ते हैं यह M दिखाई दे रहा है और M दिखाई दे रहा है तो हम M लिख दिये इस प्रकार से हमें मिल गया set A इसी प्रकार से set B बाद वाल एलिमेंट को चेक करना है जरा वो भी चेक करके देखते हैं Q, R ये Q और R लिख दिए ठिक Q और R लिख दिए ना फिर से देखिए यहाँ पर Q और R है और लिख चुके हैं इस प्रकार से आपका set A और B मिल गया या आपका answer हो गया अब देखिए यहाँ पर कह रहा ह आपका example number 3 क्या कह रहा है माल लिखे कि capital A equal to 1,2,3 B equal to 34 C equal to 456 ठीक ना तो हमें इसमें 4 part find out करना है फर्ट पार्ट है A cross B intersection C, second part है A cross B intersection A cross C, third part हमें find out करना है A cross B union C, fourth part हमें find out करना है A cross B union A cross C चलिए इसका solution का first part हम इसको solve करना चाहते हैं पहले तो फर्ट पार्ट solve करने के लिए पहले इसमें देखिए हमें B intersection C find out करना है तो देखिए हमने B लिख दिया C लिख दिया हमने अभी कोई element हमने नहीं लिखा है अब आप देखिए जरा इसमें से A, B और C से B और C को जरा चेक कर लिए तो हमें पता चलता है इस दोनों में B यानि कि 4 common है तो यहाँ पर 4 को common के रुप में लिख दिये अब B में क्या बच गया 3 बच गया तो इस 3 लिख दिये अब C की बात करें तो 6 element क्या बच गया 5 and 6 बच गया तो इस प्रकार से B में मिल गया 3,4 और C में मिल गया 4,5,6 यह element मिल गया हमें ठीक है न तो इस प्रकार से हमें B intersection C यानि कि दोनों में B और C में जो common है वह मिल गया हमें 4 अब इस A का B cross C के साथ हमें Cartesian product find करना है तो कैसे करेंगे जड़ा देखिए A cross B intersection C equal to 1,4,2,4,3,4 क्योंकि उपर से नीचे क्यों चलना है 1 के साथ 4,2 के साथ 4,3 तो हम इसका answer क्या लिखेंगे 1,4 bracket 1 यह फिर से 2,4 bracket 1 फिर से 3,4 bracket 1 और यह curly bracket close कर दिए यह आपका answer हो गया अब देखिए solution second part solution second part में हमें find out करना है A cross B intersection यह वाला A cross C तो सबसे पहले A cross B को देखने के लिए क्या करते हैं पहले इस जगा A लिख दिए फिर B लिख दिए A और B का element लिख दिए अब जरा हम इधर से इधर के और बढ़ते हैं 1,3,1,4,2,3,2,4,3,3,3,4 यही तो आपका answer है तो क्या-क्या मिल रहा है जरा चेक कर लिए 1,3,1,4,2,3,2,4,3,3,3,4 इसको कर लिख यहां से सुरू किये थे और यह बंद कर लिए यहां पर तो यही आपका answer है आगे A cross B का जवाब से आधा पाड़ है A cross C की बात करें तो यह देखिए यह A है और यह आपका C है तो A cross C में पहले A element आ रहा है तो A लिए दिए अब बाद में C आ रहा है तो C लिए अब जरा कैसे इसका हम element find out करेंगे उसको भी देख लिए 1,4,1,5,1,6 इसी परकार से 2,4,2,5,2,6,3,4,3,5,3,6 इन सब को हम नोट कर लेंगे तो हमें मिला 1,4,2,1,5,1,6 फिर से क्या है तो के लिए 2,4,2,5,2,6 फिर से 3 का 4 में 3,4,3,5 और 3,6 अब इसको कर लिए ब्रेकट यहां पर शुरू हुआ था और इसको बंद कर लिए तो इस परकार से आपका आंसर यह A cross C के लिए यह यह भी आदा पाट है अब हम चेक करेंगे कि A cross B और A cross C में दोनों में इंटरसेक्शन यानि की कामन कौन सा है ज़रा मिलान करके देखिए 1,3 नहीं मिल रहा है वोई 1,4 मिल रहा है तो 1,4 लिखते ज़ते हैं 1,4 मिल गया इसके बाद में यह 2,3 ज़रा चेक कर लिए समय से 2,3 नहीं मिल रहा है 2,4 ज़रा चेक कर लिए 2,4 मिल गया दोनों में कामन तो वो लिख लेते हैं 2,4 हो गया इसके बाद में यह मिल गया अब 3,3 ज़रा चेक कर लिए यह 3,3 कहीं नहीं दिख रहा है अब 3,4 ज़रा चेक करके देख लिए 3,4 मिल गया तो अब हमें 3,4 मिल गया यह चीज़ अलग से आपको क्या दिखाई दे रहा है कि A x B intersection A x C का आपका यहीं जबाब है इसमें 3 element आपको मिल गया जो कि पहले से हम दिखे हुए है अब देखिए यहाँ पर इसका 3rd part के लिए solution क्या है इसमें हमें find out करना है A x B union C तो क्यों नहीं पहले B union C हम find out करें इसके लिए when diagram पहले B और फिर C ले करके B के element कौन कौन से हैं पीछे पलड़ चुके हैं जरा उसको भी समझ लिएगा B के element था 3, 4 और C के element था 4, 5, 6 पीछे देख सकते हैं यह चीज़ तो इस प्रकार से B union C equal to क्या होगा यहाँ से ले करके चेक कर लिए और यह पूरा मिला करके जो मिलेगा element वो पूरा कर पूरा मिल गया हमें 3 यह B union C तो B union C जरा आब मिला लिए क्या क्या मिला 3, 4, 5, 6 तो हमें मिला 3, 4 यह हो गया 5 और यह हो गया 6 और यह curly bracket यह close कर दिया ठीक ना तो इस प्रकार से अब A cross B union C तो यहाँ पर हमने देखिए A लिग दिया और यह वाला 3, 4, 5, 6 3, 4, 5, 6 B union C लिए इसकी value क्या होगी हम यह ज़ 3, 3, 3, 4, 3, 5, 3, 6 ठीक ना तो पहले link लेते हैं इसका element मिला हमें यह 3, 3, 3, 3, 3, 4, 3, 5 फिर से 3, 6 आगे क्या है 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6 इसके बाद में last में बच रहा है मेरा 3, 3, 3 देखते रहिएगा फिर से 3, 4, 3, 5 और हमें मिल गया 3, 6 अब इसको भी curly bracket बंग कर दे तो इस प्रकार से आपको मिल गया A cross B union C ठीक है ना अब आपका यह एक और 4 पार्ट इसमें बचा हुआ है पहले उसको भी देख लिए A cross B equal to हमें पहले find out करना पड़ेगा फिर A cross C find out करना पड़ेगा A cross B और A cross C का union फिर हमें निकालना है तो A और B लिख दिया है तो A cross B में element कौन कौन से होंगे 1, 3, 1, 4, 2, 3, 2, 4, 3, 3, 3, 4 तो हमें पहले लिख लेना पड़ेगा तो यह curly bracket में हमने क्या लिख दिया 1, 3, 1, 4 इसके बाद में 2, 3 यह 2, 4 लाट में लिखना पड़ेगा हमें 3, 3 और फिर मिल गया 3, 4 यह curly bracket close हो गया अब A cross C जड़ा चेक कर लिए क्या मिला मैं यह A है यह C है अब curly bracket के रूप में हम यह जवाब दे रहें एक cross C का जवाब 1, 4, 1, 5, 1, 6 पहले लिख लिए 1, 4, 1, 5, 1, 6 इसके बाद में क्या होगा 2 के लिए 2, 4, 2, 5 और 2, 6 फिर 3 के लिए होगा 3, 4, 3, 5 और 3, 6 और इसको curly bracket close कर लिए element A cross C का मिल गया हमें अब हमें A cross B union A cross C element के रूप में हमें find out करना है इसके लिए क्या करना होगा A cross B और A cross C में सभी element को हमें लिखना पड़ेगा जरा चेक कर लिए 1, 3 यहाँ पर तो है नहीं 1, 3 लिख दिया इसके बाद में 1, 4 यह 1, 4 मिल गया इसके बाद 2, 3 मिलान करके देख लिए 2, 3 नहीं है लिख लिए 2, 3 इसके बाद 2, 4 जरा चेक कर लिए इसमें 2, 4 मिल रहा है तो लिख लिए 2, 4 मिल गया इसके बाद में मिला हमें 3, 3 यह रिपिट नहीं हो रहा है तो 3, 3 लिख दिये इसके बाद 3-4 जड़ा चेक कर लिए मिल रहा है कि नहीं? मिल गया 3 कमा ये 4 मिल गया अब अत्रिक्त उपर वाले A-C-B तो हमने सब नोट करी लिए अब A-C में जो सेस बच गए उनको भी नोट करना है क्योंकि union में तो सभी element को लिगना होता है अब जो सेस बच गया वो कौन कौन सा है 1 कमा ये 5 1 कमा ये 6 ये इसके बाद में 2 कमा ये 5 इसके बाद में 2 कमा ये 6 मिल गया इसके बाद 3 5 और 3 6 3 कमा ये 5 मिल गया और ये हो गया 3 कमा 6 कर लिए प्रेकेट क्लोज तो ज़रा गिन लिए कितने element है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, गारा, बारा तो ये आपका सही आंसर है अब देखिए ये आपन नंबर 4 क्या कह रहा है यदि P इकल टू 1 कमा टू तो P क्रॉस P क्रॉस P गयाद करना है 1, 1, 1, 2, 2, 1, 2, 2 तो हमें मिला 1, 1, 1, 2 इसके बाद में 2, 1 और हमाद लाश में मिल गया 2, 2 कर ले ब्रिखेट क्लोज अब हम P क्रॉस P क्रॉस P इकल टू ये वाला P क्रॉस P लिए और क्रॉस P तो ये वाला P क्रॉस P को ये लिखा हुआ है दिखाई दे रहा है यहां पर one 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 two one यह सब वैलू लिए एक दो तीन चार यह चारो वैलू पहले से लिए अब यह अगला जो पी है बाद में पी इंडिकेट कर चुके हैं अब इसका इसका एलिमेंट हम एके करके कैसे find out करेंगे जरा वह देग लिए इसके साथ one के साथ इसको two के साथ इसी तरह से इसको भी one के साथ two के साथ मिलाए चला यह यह वन वन फिर से मिला वन वन टू तो मिला वन वन यह हो गया टू फिर से तू वन वन यह मिला हमें तू वन वन ठीक है न यह टू के लिए और तू यहां पर क्या मिला यह यह वन वन तो मिल गा वन टू भी मिल गया तू के साथ यह वाला वैल हमने लिए है तू वन यह टू और 212 यह तु वन ठू यह वाला छूट गया उसको भी ज़रा चेक कन लिए 121 ऋफिर से तु पालफमीखे यह 2,1 और लाट में मिल गया यह 2,2 इस प्रकार से करली ब्रेकेट क्लोज कर दिए तो आपका आंसर मिल गया यह कितने एलिमेंट है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ इसके आठ आंसर क्यों होंगे इसका भी जवाब देख लिए यह इसमें भी दो इसमें भी दो इसमें हो जाएगा इट इस प्रकार से एट एलिमेंट दिखाई ज़े रहा है यह आपका अंसर है अब यहां पर फाइब लास्ट कोशन के रूप में देख लिए यह कह रहा है यदि कैप्टल आर समस्त वास्तविक संख्याओं का समुच्छ है तो कार्तिय गुणन आर क्रोस आर औ यह फड्श पाट आर क्रोस और इकोल टु क्या है यह बयी डेफिनिशन एक्स कमा वा इससाई एक स्यन वास्तव में क्या होता है। एक लाइन पर यह जो जितने Oke वन टू थ्री इनके बीच में जितने भी वेलू होते हैं वो सब कैपिटल आर के अंतरगात आते हैं वो चीए तो आगे हम क्या लिगना चाह रहे हैं इट है आल दा पॉइंट्स इन टू डाइमेंशनल स्पेस अब सेकेंड पार्ट क्या कह रहा है आर क्रॉस आर क्रॉस आर ए इसको रिप्रेजेंट कर रहा है तो इस प्रकार से यह पहला x-axis दूसरा y-axis तीसरा z-axis पर यह वैलू है आपर यह लाइन के रूप में जो भी वैलू मिलते हैं यह बहुत सारे वैलू अनंत के रूप में होते हैं यह x-y-z विलांग तो इसको हम कैसे पढ़ते हैं ज़रा वह भी देख लिए r x r x r equal to x, y, z such that x, y, z belongs to real number यह 3D बिंदूों के निर्दे सांकों को प्रकट करने के लिए किया जाता है अनता आपको अच्छा लगा हो तो प्ली लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजेगा आज के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्ट विडियो में निव एक्सरसाइज के साथ थैंक्यू